हेलो स्टो तो आज हम एक खास परचेज की एंट्री करेंगे तो वह क्या खास परसेजе नाम सीं वाइस जो कि रहमन मुशिनरी स्टोर का बिल है उस रहमन मुशिनरी स्टोर ने बिल एसरें बजार के नाम पर बनाया है तो एसरें बजार है अपनी फरम जिस पर हम काम करी पीछे सारी सारी एंट्रीज हम इसी एसरम बजार में ही लिख रहे हैं तो यह आप देखिये कि मैं पंद्रा आठ सतार को एक बिल बनाया रहमन मशिनरी स्टॉर ने ऐसरम बजार के नाम पर तो हम देखिया कि हम पर क्तist क्या किया हुआ है हमने क्या चीज खरीदा हुआ है रह्मन मशीनória से तो यह देखें मशीन होती है जो की चश्म वगएरा बनाने के का मातीन चस्मेक को चस्मे की पीटिंग होती है इसमे ठीक है नहीं इस मशीन के द्वारा चस्मा बनाया जाता है तो यह देखिए एक मशीन की जो कीमत है सतर हजार पांसो रुपे हैं ठीक है तो उस पर यह टेक्स लग गया 12 प्रसेंट टेक्स लगने के बाद यह अठातर हजार 960 रुपे का यह बिल बन गया है तो हमने इस बिल की एंट्री डालनी है तो जो नॉर्मल जो परचेज की एंट्री डलती है उससे थोड़ा सा यह अलग होता है इसमें कुछ खास ख्याल रखना पड़ेगा आपको तो यह देखिए कैसे एंट्री डालनी है तो यह अपनी फर्म उपन है सर्म बजार तो परचेज में जाएंगे ट्रांजेक्शन के निच्चे परचेज है फिर एड़ पर एंट्र किया तो इन्वाइस की डेड़ देखिए कितनी है पंदरा आठ पंदरा आठ होगी तो यहां पर यास कर देना है तो बारा परसेंट टेक यहां पर आठेल बना हुआ है तो यहां फirm देफ ड़ू दवाएंगे तो यह दकार। अंध थी। मास्टर के हम पऊंच गया रामन रामन कम शिनरी स्ट और है यसम मशिन अधर है आद यहां पर यहां पर हमने अपर लुट पर करने हैं तो इसके बाद यहां पर इसको करने है रे इस्टर तो यह चाहां कि यह लुधिया नटर करके यहां पर उसका अडस लीखרה कहाँ पाथ सो पचन 185 इंडस्त्रियल इरिया लुधिया तो उसके बाद उसका जी हैश्ड Agora है मैं क्या करूँंगा यहां से इसको select किया राइट करके copy तो यहां पर करते हम प् reference प्र आज हो गया है रहत जाए नमगर गलत है तो यह व्य के येस्ट नमबर गलत ही है तो अब क्योंकि यह डेमो है इसलिए यह कितने है एक दो तीन चार पांच छे साथ आठ नौ दस ग्यारा बारा तेरह कि यह पंदरा बन गए है तो यहां पर आएगा जो हम गुड्स बगएरा खरीड़िते खरीद के उसको बेचते है ठीक है ना बेचने के लिए abbiamo खरीद आएगा इंपुट गुट्स में ठीक है और जो चीड करीदते फर उसको बैचने के लिए नहीं खुरीदते ठीक है जो चीज जैसे मशिनरी है यह मशिनरी हम प्रोडेक्शन के लिए यूज करेंगे ठीक है ना किसी चीज को मनिफेक्ट्रिंग करने के लिए चीज बनाने के लिए यूज करेंगे ठीक है ना मशीन खरीद लिया तो हम इसे बेचेंगे नहीं इस मशीन का फ्योग करके हम चसमे वगेरा त्यार करेंगे और उस तयार किये गए चसमे को बेचेंगे तो इस इसको हम Capital Goods में लेंगे ठीके न है तो यहां पर यहां बनाएंगे मशीनरी का अकाउंट नहीं है तो यहां पर फिर आइटम क्रेट करना है फिर यहां एफ-3 दबाएंगे तो यह दिखिए एड आइटम मास्टर पर आ गया है तो यहां पर आपने लिखना है मिश ऑप्टिकल स्वीटिंग मिशीन तो यहां जर्नल में यह पीसीज में हैं तो इसके बाद बिल पर देख सकते हैं यह जो टैक्स का जो रेट लगा हुआ है और जो एचसन कोड है यह एक्जेक्टली सही नहीं है यह मैंने अपने तरफ सही लगाया है तो इसके लिए हमें अचसन कोड बगेरा मशीन का ढूंड के तो टैक्स भी उसी के साथ हमें मिलेगा तो सर्च कर करना पड़ेगा अचसन कोड मशीनरी के इस मशीन के ऊपर कितना है तब इग्जेक्टली पतल आएगा तो एंटर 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 करके यहां कर दिये नो तो यह स्पेसिफाइब सेल अकाउंट स्पेसवे परचेज अकाउंड इसको करेंगा यास तो यह यह देखिए यह जो मिशिनरी है में सी है चाइए निया रहा मिशिनरी तो यह फिक्स एसेड हमारा तो यहां पर एन्वल रेट ओफ डेफ्रीशन कितना है फिफ्टीन परसेंट लगता है हाफ साड़े साथ प्रसेंट हो जाएगा तो इसमें जी एस्टी अप्लिकेबल है टेक्स कैटेगरी इसम नहीं अप्लिकेबल है तो इसको एंटर एंटर करके हमने कर दिना सेव तो इसको कर दिना सेव तो कितनी कितनी का है यहां पर यह देखिए एक है सत्तर पान्स होगा हैं कि सतर पान्सो इसको कर दिया एंटर तो यहां पर स्जी एस्टी सीजी एस्टी अटातर नोससाठ रपे का बिल बन गया तो यह हम पर तो यह दिकिए अठातर no-so-sat रपे तो यह इसको गर दिना सेव और इन्बॉइस नमर कितना है और इंबॉइस नम्बर यह तो एक को कर देना है एफटू करके सेव तो अब देखिए क्या क्या बन गया एक तो हमारे पास मुशीन आ चुकी है यह पंदरा आठ्ट यह हमारा एक फिक्स एसेड बन चुका है एक संपत्ति बन चुक यह फिक्स मतलब ठीक है ना तो यह एंट्री हमारी पर्चेज में नहीं जाएगी यह दीखिया परचेज में नहीं आएगी क्योंकि वो बेचने लिए नहीं है परचेज में वो एंट्री आती है जिसे हमने आगे बेचना होता है मतलब खरीद के जिसे हमने सेल करना होता है तो रमन मशिनरी स्टोर के 78,960 रुपे हमने देने ठीक है ना पर CGST इन्पुट यह देखिया यह आगे न रमन मशिनरी स्टोर इसका हमें इन्पुट टैक्स क्रेडिट मिलेगा गवर्मेंट से ठीक है तो मतलब इस सब्सक्राइब करने के लिए अगर उसमें पैसा यूज कर रहे है न ठीक न तो उस चीज़ का इन्पुट टैक्स क्रेडिट मिलेगा तो आज की वीडियो में अभी इस वीडियो में इतना ही है तो वीडियो देखने के लिए धन्यवाद